नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए, एक क्वेश्चन हमेशा स्टूडेंट्स के मन में रहता है, एस्पिरेंट्स के मन में, कि नोट्स कैसे बनाए जाएं और नोट्स कितने होने चाहिए। तो नोट्स कैसे बनाए जाएं इस पर डिस्कस करते हैं हम लोग। ये सिर्फ मेरा पर्सनल एक सजेशन हो सकता है, कोई ऐसा फुल प्रूफ या कोई गारंटीड इसमें नहीं है। आप चाहें तो इसको स्किप करके डिसलाइक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से नोट्स का मतलब होता है सिर्फ, अगर जैसे आप कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, पहली बात तो ये कि बेसिक बुक्स ही पढ़नी चाहिए जो हमारे कॉन्सेप्ट्स को मजबूत कर सकें, और फैक्ट्स के लिए करंट अफेयर से वो सब चीज़ें अपडेटेड रहनी चाहिए। मतलब जो जीएस आपने पढ़ी उसको करंट अफेयर से आपने जब पढ़ते हैं तो ये भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए, उसको रिलेट करके देखना चाहिए कि जो भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं उसको सोचना और समझना भी चाहिए। तो काफ़ी सारी चीज़ें तो आपको अपने आप को समझा ही लेनी चाहिए जनरल स्टडीज़ की, कि आप जैसे कुछ भी पढ़ते हैं तो उसका आज क्या सिग्निफिकेंस है, आज क्या इंपॉर्टेंस है। हम नोट्स वाली बात अगर आप मानिए तो नोट्स सिर्फ उन चीज़ों के बनाने चाहिए जो या तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, पहले आप उसको समझा चुके हो अपने आप को, और जो आप भूल जाते हैं जनरली। जैसे बहुत सारी, जब आप यूपीएससी या फिर स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो इतनी सारी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं ना कि इतनी सारी बुक्स होती हैं। पहले एनसीईआरटी पढ़ो पूरी, फिर स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ो, फिर किसी के जो ये करंट अफेयर्स वाले डेली इतना सारा आ जाता है उसको आप अगर आप हर चीज़ को नोट्स बनाने बैठ जाएंगे, हर चीज़ की कॉपी आपने बना ली, एक करंट अफेयर की है, एक हिस्ट्री की है, एक ज्योग्राफी की है, एक पॉलिटी की है, एक इकोनॉमी की है, तो लास्ट दिन जब आपके आएंगे, मतलब जब ये रिवीजन वाले exam से पहले, वो वाले लास्ट दिन नहीं, तो जब exam से पहले आपको रिवीजन करना होगा तो आप अपने आप में ही फ्रस्ट्रेट आ जाओगे कि कैसे अब आप रिवाइज करो। तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, एक कॉपी बनाइए और उसमें काफ़ी मोटी सी जैसे आती है ना स्पाइरल बाइंडिंग वाली जो कॉपीज जिसमें लाइनिंग्स नहीं होती हैं, उसमें आप एक सब्जेक्ट वाइज करिए। देखिए, पॉलिटी में लक्ष्मीकांत में मेरे हिसाब से नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। जो बुक आप पढ़ रहे हैं लक्ष्मीकांत अपने आप में बहुत ज़्यादा सफिशिएंट बुक है। उसमें जितने भी चैप्टर्स हैं हर चैप्टर की स्टार्टिंग में, मतलब मान लीजिए आपने पहला चैप्टर पढ़ा historical backgrounds of the constitution, अब उसमें जितने भी जो लॉज हैं तो सब एक के बाद एक के बाद कुछ कुछ अपडेट हुआ है उसमें। तो आप क्या करिए कि पहले जो चैप्टर के स्टार्टिंग में थोड़ा सा ऊपर स्पेस होता है उसमें आप छोटे छोटे कीवर्ड बना के या फिर फ्लो चार्ट बना के कुछ डायग्राम बना के आप उसमें नोट कर लीजिए, और उस पूरे चैप्टर की जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आप वहां पे नोट कर लीजिए। और जैसे हर जो आपका एक्ट आएगा उसके सामने आप दो दो तीन तीन लाइन कर लीजिए, क्योंकि हमको नोट्स में सिर्फ कीवर्ड वाली चीजें पता होनी चाहिए कि जो हम लास्ट में एकदम से देख सकें। पूरा आप तो आप ये समझ नहीं पाएंगे ना लास्ट में, अगर आप यही पूरा समझने लगेंगे तो नोट्स का क्या मतलब रह गया। तो पॉलिटी में मेरे हिसाब से नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आप लक्ष्मीकांत की बुक को ही ऐसे उसके साथ अपने आप को एडजस्ट करो कि हर चैप्टर के स्टार्टिंग में ही जो स्पेस होता है उसमें नोट्स बना लो। और प्लस जैसे कुछ लंबे चैप्टर्स हैं, फंडामेंटल राइट्स वाला हो गया और भी जो जैसे पार्लियामेंट वाले हो गया चैप्टर, उसमें आप जैसे जैसे मतलब पहले स्टार्टिंग में कुछ कर लो और जैसे जैसे पन्ने पलटते जाओ तो हर जो एक हेडिंग होती है ना, एक हेडिंग के बाद दो तीन उसमें पैराग्राफ होते हैं, उन सब पैराग्राफ का निचोड़ हर हेडिंग के बगल में दो लाइनों में लिख दो जो भी कीवर्ड्स हैं। तो नोट्स में ज्यादातर आपकी चीजें क्या आनी चाहिए, कीवर्ड्स, जो exam में आपको इंपॉर्टेंट होती हैं चीजें। जैसे आप अगर exam में आपके पास पॉइंट्स होने चाहिए कि आप उसके फेवर में क्या बोलोगे। कोई भी चीज मान लीजिए अगर आपने क्रिटिकली एनालाइज करने को आ गया, एनालिसिस करिए क्रिटिकली, तो क्रिटिकली का मतलब आपको उसके फेवर में भी पता होना चाहिए, आपको उसका अपोज भी करना है, आपको एक बैलेंस्ड आंसर लिख के उसका वे फॉरवर्ड बताना है कि, और उसमें आपका भी इनपुट होना चाहिए। तो सबसे बढ़िया तरीका होता है कि अगर कोई जैसे ऐसी चीजें हैं जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, जैसे आपने मान लीजिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, उसमें इतनी सारी कंट्रीज हैं और कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि इनमें से बताइए कौन सी कंट्री है कि नहीं है। उसके लिए आप एक फ्लो चार्ट बना लीजिए, एक चार्ट बना लीजिए जहां भी स्टडी रूम है आपका, और उसमें छोटी छोटी ट्रिक्स लिख लीजिए। जैसे सार्क की है MBBS pen, तो MBBS pen, तो वो उसको लिख लीजिए वहां पे सार्क MBBS pen, ठीक है। ऐसे आप छोटे छोटे जो याद रखने वाली चीजें, जैसे लोकल विंड्स है, ठीक है, जैसे जो डिजर्ट होते हैं वो ट्रॉपिकल में उनके नाम अलग हैं, टेम्परेट के अलग हैं, तो वो वाली चीजें जो आपको पता है कि बहुत ज्यादा फैक्चुअल हैं और आप हमेशा भूलोगे ही उसको, और वो बहुत इंपॉर्टेंट भी हैं, वो वाली चीजें आप एक बड़ा सा चार्ट पेपर लीजिए अपने स्टडी रूम में और उसमें लिखना चालू कर दीजिए। कुछ वर्ल्ड ज्योग्राफी के फैक्ट्स हो गए, तो ये सब चीजें आप क्या करिए, और जहां भी जैसे आप आते जाते उसको देखते रहेंगे तो इससे क्या होगा कि आपका रिवीजन अपने आप होता रहेगा जहां भी आपका स्टडी रूम है। तो ये तो हो गई जो चीजें आप हमेशा भूल जाते हैं और जो बहुत ज्यादा फैक्चुअल है। अब कुछ चीजें हैं जैसे करंट अफेयर में कुछ चीजें आ गई, जैसे राइट टू प्राइवेसी आया था अभी, बहुत डिस्कशन चला उसका, तो उसकी एक एक चीज नोट करने की जरूरत नहीं है। उसमें ये नोट करिए कि उसमें बेंच कितनी की थी, ठीक है, टोटल उसको हेड किसने किया था, क्योंकि आजकल फैक्चुअल चीजें भी आ रही हैं, और बेसिक कॉन्सेप्ट उसको उसी टाइम समझ लीजिए, अपने आप को समझा लीजिए, अपने आप से बात करके जो भी चीजें हैं उसको एनालिसिस करके पहले अपने आप को पूरा माइंड को बता दीजिए कि राइट टू प्राइवेसी एक्चुअली कोई अलग फंडामेंटल राइट नहीं जुड़ा है, ये आर्टिकल 21 में ही इंक्लूड कर दिया गया है जो right to life and personal liberty वाला है। अब उसमें बस उसको क्या करिए, राइट टू प्राइवेसी आर्टिकल 21, बस इतना सा लिख लीजिए। तो करंट अफेयर्स की चीजें भी ऐसा मतलब डेली इतनी सारी डेवलपमेंट होते हैं, अगर आप डेली के नोट्स बनाएंगे तो मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा कठिन हो जाएगा। बाकी आपकी अपनी इंडिविजुअल स्ट्रेटजी हो सकती है, जो आपकी होगी वो अगर आपको लगता है वो बेस्ट है तो आप वो फॉलो करिएगा। मेरे हिसाब से जैसे आप मान लीजिए NCERT पढ़ रहे हैं ज्योग्राफी की, 6 से लेकर 12 तक आपने पढ़ी, 6 वाली बुक में बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं, कुछ अर्जी फर्जी फालतू चीज़ें भी लिखी हैं, हमको उसमें से वही चीज़ देखनी है जो हमारे काम की है। उसमें वीडियो में मैंने कई सारी चीज़ें बताई हैं, तो वो वाली चीज़ें आप 6 वाली जो पूरी ज्योग्राफी है, मतलब आप उसके मानिए कि 2-3 पन्ने से ज़्यादा उसके नोट्स नहीं होने चाहिए, तो वही आप रिवाइज करिए और वही सब चीज़ें लिखिए जो एकदम की वर्ड्स हैं, एकदम की पॉइंट हैं, जो पूरा बोल बचन लिखे हैं वो सब लिखने की जरूरत नहीं है। आप उसमें जो मेन मेन पॉइंट है एक एक चैप्टर में 6 से लेकर 12 तक ऐसे ही करिए। अब आप 6 से 12 तक के फ्लो में चलेंगे ना पूरा, तो आपको क्लियर होती जाएंगी चीज़ें। और exam से पहले या फिर आप ये एक काम कर सकते हैं, या फिर अगर आप डिजिटली काम करते हैं, एवर नोट्स का यूज़ करते हैं, जैसे कई सारे हैं होते हैं ऑप्शन, या फिर आप पीडीएफ में भी ऐसे पीडीएफ राइटर का यूज़ करके पीडीएफ में भी अपना हर चैप्टर के जब आपने पूरा चैप्टर पढ़ लिया तो आपको 2-3 बार जब पढ़ेंगे तो समराइज सब चीज़ें उस टाइम तो बहुत अच्छे से पता होती है ना, तो उस टाइम ही उसको ऊपर समराइज करके लिख दीजिए। और या फिर आप कॉपी में नोट्स बना रहे हैं तो वो वाली चीज़ें आप कॉपी में लिख दीजिए। मतलब एक चैप्टर आपने पढ़ा पूरा, उसको 2-3 बार और मतलब ठीक से पढ़िए, समझिए उसको। जब आपको पूरी तरह से ये समझ में आ जाए कि हाँ ये आ गया है, उस टाइम आपको लगता है कि समझ में आ गया, लेकिन बाद में आप भूलने लगते हैं, तो उस टाइम आप अपने आप उसको समराइज करके वो पॉइंट लिख लीजिए वहां पे। तो नोट्स इतने ऐसे होने चाहिए। और एक कॉपी आप मोटी लीजिए, सेक्शंस बना दीजिए उसमें कि शुरू में ज्योग्राफी है उसके नोट्स हैं कुछ कुछ, ठीक है, फिर हिस्ट्री है, हिस्ट्री के थोड़े नोट्स ज़्यादा बनेंगे क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा फैक्ट हैं। फिर उसके बाद इकोनॉमी है, इकोनॉमी के बहुत कम नोट्स बनेंगे क्योंकि उसमें कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं बस, और बाकी सब समझने वाली चीज़ें हैं। कुछ करंट अफेयर्स वाली चीज़ें हैं, जैसे अब मान लीजिए WPI हो गया, CPI हो गया, IIP हो गया, तो इसमें क्या क्या आइटम्स हैं, कितना इनका बेस ईयर है, ये सब चीज़ें आप भूलते रहेंगे। तो ये जैसे करंट अफेयर में अपडेट भी होता रहता है, इसको छोटा छोटा बस लिख लीजिए, या फिर इसको चार्ट पेपर में भी लिख सकते हैं कि इस समय क्या चल रहा है रेट, ठीक है, इस समय कौन सा बेस ईयर चल रहा है। तो ये इकोनॉमी का हो गया। पॉलिटी के लिए आप लक्ष्मीकांत की बुक अपने आप में सफिशिएंट है। उस बुक के हर चैप्टर में जब आपने पूरा एक चैप्टर पढ़ा तो आपको समझ में आ गया, 2 बार पढ़िए, 3 बार पढ़िए, जब तक नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन एक बार ऐसा पढ़िए कि उसको अपने आप को समझा भी लीजिए और आप उस कंडीशन में आ जाएं जब कि हाँ वो वाले चैप्टर का आप किसी को बता सकते हैं कि इसमें क्या बोल रहा है ये, तो उससे अपने हिसाब से की पॉइंट या फिर कीवर्ड निकाल के आप उस चैप्टर के स्टार्टिंग में ही लिख दीजिए जो कीवर्ड्स होते हैं, जो इंपॉर्टेंट चीजें। और प्लस जैसे हर पैराग्राफ आपने पढ़ा, एक पैराग्राफ दिया हुआ है कि इसमें पूरा कि preamble is a part of constitution of India और नॉट, उसमें काफी बड़ा सा फिर पैराग्राफ है, ठीक है, उसमें पूरा बताया गया है कि नहीं पहले सुप्रीम कोर्ट ने बोला बेरूबारी के केस में कि नहीं है पार्ट ये, फिर उसमें बोला केशवानंदा भारती केस में कि नहीं ये है। तो बस आप उसमें स्टार्टिंग में क्या लिखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने पहले बोला कि नहीं है, फिर बोला है, और बस नहीं वाले में बेरूबारी और है वाले में केशवानंदा भारती। तो ये इस हिसाब से अगर आप शॉर्ट नोट बनाएंगे, पॉलिटी का ये हो गया। करंट अफेयर्स के लिए आप एक अलग कॉपी बना लीजिए, ये वाली हो गई जीएस की। करंट अफेयर्स में मान लीजिए आप डेली जैसे कवर करते हैं तो डेली मेरे हिसाब से तो आपको पढ़ना चाहिए करंट अफेयर। एनालिसिस तो काफ़ी सारे लोगों की आती है, लेकिन वो एक्चुअली उनका इंटरप्रिटेशन होता है और ऐसा कोई भी एक्सपर्ट नहीं है जो ये बोल दे कि जो वो करता है, जो वो मतलब पढ़ाता है वही exam में आएगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप किसी के वीडियोस भी देखते हैं तो बिल्कुल देखिए उसको, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम बस इस चीज़ में ज़रूर है कि आप अपने हिसाब से ज़रूर पढ़िए, क्योंकि आप जब चीज़ें पढ़ेंगे और आप फिर उसमें क्वेश्चन देखेंगे मेंस के कैसे क्वेश्चन आते हैं, फिर उसको एनालाइज करेंगे, फिर सोचेंगे कि कैसे आप करते हैं। तो करंट अफेयर्स के लिए एक अलग कॉपी और एक कॉपी पूरी जीएस के लिए। जीएस में भी वो चीज़ें जो फैक्चुअल चीज़ें हैं जो आप भूल जाते हैं और जो की वर्ड्स हैं, जो की पॉइंट है वो। और जो चार्ट पेपर है उसमें आपको क्या करना है, चार्ट पेपर में सिर्फ आपको ट्रिक्स जो होती हैं, जैसे आप मान लीजिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आया था, उसमें बहुत सारे गोल थे, तो उसकी मैंने खुद अपने हिसाब से उसको पढ़ा पूरा और समझा और उसमें फिर एक ट्रिक बना दी, तो अपने हिसाब से। और देखिए कई बार पढ़ाई करते टाइम ऐसी भी चीज़ें होती हैं कि आप मान लीजिए कुछ आप किसी भी टाइप के हैं, या फिर आपको जैसे लोग इंजीनियर होते हैं या फिर कुछ और लोग होते हैं, तो कोई गाने गाता है, कोई कुछ करता है, तो आप जिस हिसाब से भी उसको याद रख सकें। जैसे रबी की फसलें होती हैं, खरीफ की फसलें होती हैं, काफ़ी सारी बार मैंने कोशिश की कि उसको याद कर लूँ, लेकिन वो नॉर्मल ट्रिक से नहीं हुआ, तो कुछ मैंने अपने हिसाब से उसको तोड़ मरोड़ के थोड़ा बहुत उसमें अगर एब्यूजिव लैंग्वेज डाल के भी, मतलब अपने आप को समझाने के लिए आप कि आप क्लियर हो उसमें, वो ट्रिक आप भले ही किसी को मत बताइए, लेकिन आप जैसे जो भी जिस भी नेचर के आदमी हैं, जिस भी नेचर के मतलब बंदे हैं या बंदी हैं, आपको जो भी चीज़ें पसंद है, एक हर आदमी का एक पर्टिकुलर नेचर होता है, उसके हिसाब से उस जीएस के सब्जेक्ट को समझिए और उस हिसाब से तोड़ मरोड़ के कुछ ट्रिक बनाइए कि लास्ट तक आपको याद रहे। लोगों की ट्रिक्स, जैसे मैं भी कई सारी ट्रिक बताता रहता हूँ, आप चाहें तो उनको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी ट्रिक्स ऐसी होती हैं जो मैं नहीं बता सकता हूँ जैसे यूट्यूब में, लेकिन वो होती हैं एक्चुअली, ठीक है। जैसे किसी का नाम याद रखना है आपको और आपने किसी, आपके मन में किसी की फनी इमेज है या फिर कुछ ऐसी इमेज है, आप उस हिसाब से करके वो जो चार्ट पेपर है वो आपके घर का है स्टडी, वहां पे तो कोई नहीं आ रहा है, वहां पे आप बिल्कुल अपने हिसाब से फ्री होके, जैसे मैंने एक जैसे बनाई थी एक ट्रिक की, वो एक डिसीज को याद रखने की कि जेके टायर का CMD फूल है। अब फूल वाली चीज मतलब ऐसे सबको नहीं बता सकते हैं, तो आप अपना वहां पे लिख लीजिए, उसमें पूरी ट्रिक आपको समझ में आ जाएगी। तो तीन चीजें करिए, एक जीएस के लिए कॉपी बनाइए, उसमें सिर्फ कीवर्ड, नोट्स और इंपॉर्टेंट पॉइंट, और हर चीज की, हर एक चैप्टर की एकदम शॉर्ट समरी होनी चाहिए। 6 क्लास की पूरी बुक ज्योग्राफी की 2-3 पन्ने ज्यादा नहीं होनी चाहिए, और ऐसे ही 10th तक चलेगा ये। 10th वाली क्लास में थोड़े पन्ने ज्यादा हो जाएंगे। हर चीज थोड़ी ना नोट करनी है, हर चीज तो आप पढ़ ही लीजिए ना पहले 2-3 बार उसको, पहले जो बेसिक बुक है उसको पढ़ेंगे तभी उसके बाद नोट्स बनेंगे। और नोट्स बनाने तभी चाहिए जब एकदम आपकी चीज क्लियर हो जाए, आप बिल्कुल उसको समझ लें, और ऐसी आपकी कंडीशन हो जाए कि आप किस से कोई पूछे तो आप धड़ाधड़ धड़ाधड़ बोलते जाएं उसमें। मेरे हिसाब से ये शॉर्ट ट्रिक्स थी आपके लिए, आपको अगर अच्छी लगे तो आप अडॉप्ट कर सकते हैं, वरना जयराम जी की।